दैनिक यति राशिफल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं यतिवर्य कुमार विजय आज आपको इस वीडियो में आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल बताऊंगा। साथ ही राशिफल के बीच में आज मैं यतिवाणी के अंदर एक नए विषय पर बातचीत करूंगा और आज का जो विषय है वह यह है कि रात को सोते समय हमें अपने सिरहाने या पास में ऐसी कौन सी वस्तुएं हैं जो नहीं रखनी चाहिए और अगर वो वस्तुएं रखते हैं तो उससे क्या हानि होती है। तो इस विषय को मैं राशिफल के बीच में यतिवाणी के अंदर बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटी के बटन को भी दबाएं, ताकि जैसे ही मेरा वीडियो राशिफल का हो या कोई और ज्योतिष से संबंधित या कोई और किसी धर्म से संबंधित हो, वह आपको पोस्ट होते ही सबसे पहले देखने को मिल जाए, यानी नोटिफिकेशन मिल जाए, तो आप देख सकते हैं उसको। मेरा वीडियो यह जो मैं रोज़ाना बताया करता हूँ यतिवाणी के अंदर एक नए विषय पर बातचीत या उपाय बताया करता हूँ, आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, ताकि यह जो मैं जानकारियाँ बताता हूँ वह और लोगों तक पहुँचे और वो इन जानकारियों से लाभ उठा सके। तो सब बातें मैं यति वाणी में राशिफल के बीच में करूँगा। इस समय सबसे पहले देखते हैं आज के दिन का पंचांग क्या है। आज दिनांक उनतीस मार्च 2019 शुक्रवार का दिन, चैत्र मास कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि मध्य रात्रि बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद में दसवीं तिथि शुरू होगी। पूर्वाषाढा नक्षत्र दोपहर बारह बजकर बयालीस मिनट से बारह बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा और उसके बाद में उत्तराषाढ़ा नक्षत्र शुरू होगा। चंद्रमा धनु राशि में शाम को सात बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद में मकर राशि के अंदर प्रवेश करेगा। आज का राहुकाल दिन में ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट से बारह बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त बारह बजकर उन्नीस मिनट से एक बजकर सात मिनट तक दोपहर में रहेगा। अमृतकाल का जो समय है वह सुबह सात बजकर चौबीस मिनट से नौ बजकर दस मिनट तक रहेगा। यह शुभ समय है, इसमें आप कोई भी शुभ काम कर सकते हैं। जोधपुर के समय के अनुसार सूर्योदय सुबह छः बजकर सैंतीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम को छः बजकर उनपचास मिनट पर होगा। चंद्रोदय मध्य रात्रि को दो बजकर चौपन मिनट पर होगा और चंद्रास्त दिन में बारह बजकर अट्ठावन मिनट पर होगा।
आज शुक्रवार के दिन पश्चिम दिशा में दिशाशूल रहता है। अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो पश्चिम दिशा की यात्रा को टालना ठीक रहेगा। यह था आज के दिन का पंचांग। और अब देखते हैं आज का दिन बारह राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा। तो सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। मेष राशि के लिए आज का दिन अच्छा है। आज आप काफ़ी गहरी सोच और विचार करके ही कोई काम करेंगे तो लाभ मिल जाएगा। पुराने रुके अटके काम पुनः शुरू करें तो वह जल्दी पूरे हो जाएंगे। पारिवारिक लोगों को आज आपसे काफ़ी उम्मीद रहेगी, जिसको पूरा करना भी आप अपनी प्राथमिक जिम्मेदारी समझेंगे। अब देखते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए आज का दिन ठीक नहीं लग रहा है। आज अगर आपको किसी से मिलना हो तो पूरे आत्मविश्वास के साथ मिलें और अपने मन की जो बात है या अपने अपना जो पक्ष है वह बहुत मजबूती के साथ उनके सामने रखें तो आपका जो पक्ष है वह ज़्यादा मजबूत रहेगा और सफल भी हो जाएगा। आज नया निवेश करना ठीक नहीं है। अपने खान पान पर नियंत्रण रखें और स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही न बरतें। शत्रुओं से भी आज के दिन आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए आज का दिन अच्छा है, पक्ष का है। जो गोचर चल रहा है चंद्रमा का वह आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको आज मित्र मंडली में आनंद आएगा। परिवार में भी जीवन साथी के साथ अच्छा और सुखद समय बिताने का अवसर मिलेगा। मन में प्यार के उमंगों का ज्वार रहेगा। बस सबके साथ आज आप काफ़ी घुल मिल कर एंजॉय करें तो पूरा दिन आपका बहुत अच्छा बीतेगा। अब देखते हैं कर्क राशि। कर्क राशि के लिए आज का दिन साधारण रहेगा। आपको आज सभी काम सोच समझकर और किसी समझदार की सलाह लेकर करना ठीक रहेगा। अगर आपको कोई काम में नकारात्मकता महसूस हो तो जल्दी से उसे छोड़कर दूसरा काम कर लें। आज बॉस को खुश रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि के लिए आज का दिन अच्छा है। आज भविष्य को सोचकर कुछ बचत या नया इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। पारिवारिक विषमताओं को भी आप अपने पक्ष में करने का प्रयास करेंगे तो वह आपका प्रयास सफल हो जाएगा। बच्चों के मन की बात को समझें और उन्हें खुशियां देकर आप खुशी महसूस करेंगे। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि के लिए आज का दिन मानसिक तनाव से ग्रस्त लग रहा है। कार्यस्थल पर भी आप असहज महसूस करेंगे।
आज आप आर्थिक स्थिति या किसी लेन देन को लेकर परेशान हो सकते हैं। किसी का अपमान न करें और न ही आज किसी से उलझे तो आज आपका दिन साधारण बीत जाएगा। अब देखते हैं तुला राशि। तुला राशि के लिए आज का दिन काफ़ी ऊर्जा से भरा रहेगा। आप में कार्य करने की अद्भुत शक्ति का संचार होगा। आज आपकी मेहनत का फल आपको ज़रूर मिलेगा। निजी हित के कार्य प्राथमिकता से करें। नया काम शुरू कर सकते हैं। यात्रा के योग भी आपके बने हुए हैं। अब देखते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए आज का दिन पारिवारिक जिम्मेदारियों से भरपूर और पूरा करने के प्रयासों में बीतने वाला है, ऐसा लग रहा है। आज धन तो मिलेगा, मगर जितना आवश्यकता है उतना न मिले, इससे आपको कुछ परेशानी हो सकती है। नए संबंध लाभदायक रहेंगे, मित्रों का सहयोग आज मिलेगा। अब जैसा कि मैंने आपको शुरू में कहा था कि आज राशिफल के बीच में यतिवाणी के अंदर मैं आपको एक नए विषय पर बातचीत करूँगा और जो आज का विषय है वह यह है कि रात को सोते समय हमें अपने सिरहाने या आसपास में ऐसी कौन सी वस्तुएँ हैं जो नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ऐसे वस्तुएँ अगर रात को और पास में रखकर सोते हैं या सिरहाने रखकर सोते हैं तो इसका वास्तु का जो दोष होता है वह लगना शुरू होता है और अशुभ फल भी मिलना शुरू हो जाता है। तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आज आ, मैं आपको बताऊंगा कि सिरहाने नहीं रखकर सोना चाहिए। इसमें सबसे पहले देखते हैं कि सोना या चांदी की अगर कोई आपके जेवर पहने हुए हैं और वो ये विशेषकर महिलाओं के लिए कि अगर आपने सोने के जेवर पहने और रात को सोने से पहले उसको खोले और अपने तकिए के पास में सिरहाने पर रख दिया है तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे आपका भाग्य कमज़ोर होगा। ट्रैफिक जैसे कि मोबाइल है, ट्रांजिस्टर है, टॉर्च है, या फिर इस प्रकार से अनेक प्रकार की जो कुछ चीज़ें होती है जो इलेक्ट्रॉनिक सामान के अंदर आती है, इस प्रकार के सामान को भी सिरहाने रखकर नहीं सोना चाहिए। इससे नींद सही नहीं आती है और जो ऐसी चीज़ों से तरंगें निकल निकलती है इलेक्ट्रॉनिक, उससे नींद कच्ची रहती है और नींद के अंदर कुछ भय जैसा भी लगना शुरू हो सकता है या मानसिक अस्थिरता शुरू हो सकती है। बिस्तर या पलंग के पास आ, कोई डरावनी तस्वीर हो, शेर हो, चिता हो, भालू हो, राक्षस हो या और अन्य प्रकार के कई प्रकार की डरावनी तस्वीरें होती है, लड़ाई झगड़े की, मारपीट की या तो ऐसी चीज़ें आपको नहीं रखनी चाहिए। ऐसा करने से भी मानसिक शांति रात को जो सोने से मिलनी चाहिए वह नहीं मिल पाती है और नींद में भी नकारात्मकता फैलती है।
कुछ लोगों को ऐसी आदत होती है कि रात को सोते समय वह पढ़ते हैं और फिर पढ़ते पढ़ते जो मैगज़ीन होता है, किताब होती है या फिर अखबार है, कॉपी है या कुछ भी हो, उसको पढ़ते पढ़ते ही वह अपने पास सिरहाने रख लेते हैं और सो जाते हैं। यह चीज़ भी करना बहुत गलत है। ऐसी चीज़ों को अपने पास में सिरहाने नहीं रखना चाहिए। इसका मान मन के ऊपर या मानसिक स्थिति के ऊपर दुष्प्रभाव पड़ता है। अब देखते हैं कि कई बार ऐसे ऐसे घर भी होते हैं जहाँ घर में जूते बाहर खोल कर आने की वो व्यवस्था नहीं होती है, पूरे घर में जूते लेकर घूम लिए जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में कभी-कभी जूते पहनकर बिस्तर के पास आ जाते हैं और फिर वहीं जूते खोलकर वहीं पर सो जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से शारीरिक रूप से और आर्थिक रूप से कमज़ोरी होती है या उनके ऊपर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। वास्तु के अनुसार रात को सोते समय अपना जो बटुआ है वह सिर के पास नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से व्यक्ति को हर समय आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप लोहे के चाबी हो या ऐसी कोई चाकू हो, इसके अलावा कोई और धातु की चीज़ को सिरहाने रखकर सोते हैं तो यह भी एक बहुत बड़ा वास्तु दोष होता है। इससे घर के अंदर चोरियां बढ़ने के ज़्यादा चांस बढ़ जाते हैं। रात को सोते समय सिरहाने के पास तेल रखकर अगर हम सोते हैं तो हमारा जो जीवन है या जो भी सोता है उनका जो जीवन है वह हर समय कठिनाइयों के अंदर ही फंसा रहता है, उसे कभी शांति नसीब नहीं होती है। तो तेल रखकर भी हमें सिरहाने नहीं सोना चाहिए। सोते समय रात को जो नमक है उसको सिरहाने या आसपास में रखकर भी नहीं सोना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से वास्तु के अनुसार जो माना गया है कि घर के जो परिवार के सदस्य होते हैं उनके बीच में खटास पैदा होती है और रिश्ते आपस में बिगड़ जाते हैं। सोते समय सिरहाने के पास कभी भी झाड़ू नहीं रखना चाहिए। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश आसान हो जाता है, धन और जान की हानि का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा किस्मत भी थोड़ा पीछे चलना शुरू हो जाती है। जंजीर हो या रस्सी हो या ऐसी कुछ चीज़ें हो जिससे किसी चीज़ को बांधा जा सकता है, रोका जा सकता है, तो इस प्रकार की चीज़ों को भी अपने साथ में लेकर नहीं सोना चाहिए। सर के पास में, पाँव के पास में या बिस्तर के नीचे रखकर भी इन चीज़ों को नहीं सोना चाहिए। इससे अगर ऐसा करते हैं कोई सोने के चीज़, ये जंजीर वगैरह या रस्सी वगैरह बिस्तर के नीचे या आसपास में लेकर सोते हैं तो उनके काम में बार-बार बाधाएं आना शुरू हो जाती है और जो महत्वपूर्ण काम होते हैं वह भी बिगड़ना शुरू हो जाते हैं।
रात को सोते समय सिरहाने की ओर जो अपने ओखली होती है, वह भी लेकर नहीं सोना चाहिए। ओखली चाहे छोटी इलायची कूटने वाली हो या कोई बड़ी धान कूटने वाली हो, इस प्रकार की जो वस्तु है, उनको भी सिरहाने की तरफ़ या अपने साथ में लेकर नहीं सोना चाहिए। इससे आदमी की नींद तो कमज़ोर होती है, साथ ही शरीर की जो ऊर्जा होती है, वह भी कमज़ोर हो जाती है और आदमी कई बार विवादों में पड़कर हैरान परेशान भी हो जाता है। यह था आज के दिन यतिवाणी के अंदर सिरहाने क्या रख कर सोना चाहिए और क्या रख कर नहीं सोना चाहिए। तो मैंने आज बताया है कि क्या रख कर नहीं सोना चाहिए। आगे एपिसोड में मैं आपको यह बताऊंगा कि अगर आपको नींद नहीं आती है या नींद में भय लगता है या आपकी नींद बार बार टूटती है और तो आपको ऐसा क्या अपने साथ में सिरहाने की तरफ़ लेकर सोना चाहिए जिससे कि आपको नींद गहरी आए, आपको भय न लगे और आपकी नींद बार बार टूटे भी नहीं। यह था यतिवाणी में आज की बात। और अब देखते हैं बाकी बची चार राशियाँ। तो इन चार राशियों में अब देखते हैं धनु राशि। धनु राशि के लिए आज का दिन अच्छा है। नौकरी या काम के संबंध में आपके फैसले सटीक होने वाले हैं। आप आज सबको अपनी बातों या सोच से प्रभावित करने में सफल हो जाएँगे। आपका जो जीवन साथी है, वह आपसे बड़ी फरमाइश कर सकता है। यात्रा के योग भी आपके बने हुए हैं। अब देखते हैं मकर राशि। मकर राशि के लिए आज बारहवां चंद्रमा है। थोड़ा कष्टकारी हो सकता है। आज किसी के साथ भी बहस करने से बचें और किसी को धन उधार ना दे। अगर दिया तो फिर वह वापस आने में दिक्कत हो सकती है। आप अपने काम को समय पर पूरा करने की तरफ़ ध्यान लगाएँ तो पूरा दिन आपका शांति से गुजर जाएगा। अब देखते हैं कुंभ राशि। आज का दिन आपके लिए अच्छा है। आगे बढ़ने के अवसर मिलेंगे। लाभ के अवसर भी आपके द्वार पर खुद चलकर आएँगे। आज सभी मुद्दों पर खुलकर बातचीत करें। लंबी दूर की यात्रा के योग भी बने हुए हैं। कुल मिलाकर आज का दिन अच्छा बीतने वाला है आपका। अब देखते हैं आखिर में मीन राशि। मीन राशि के लिए आज का दिन ठीक है। कोई बड़ा फैसला न ले। अगर बेहद ज़रूरी हो तो घर के बड़े पुरुष से सलाह मशवरा करें। आपका आज कामकाज का विस्तार करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। व्यापार स्थान में या निवास स्थान में आप कोई फेरबदल करना चाहते हैं या स्थान बदलना चाहते हैं तो भी आज आप कर सकते हैं। कुल मिलाकर आज आपका दिन अच्छा बीतेगा। यह था आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल। और राशिफल के बीच में आज मैंने आपको यतिवाणी के अंदर एक विषय पर बात की है और विषय था आज का रात को सोते समय हम सिरहाने पर क्या ऐसी चीज़ें हैं जो लेकर ना सोए, यह अच्छा रहता है। कल फिर मैं आपके सामने नए पंचांग, नए राशिफल और यतिवाणी में एक नए विषय पर बातचीत लेकर आऊँगा। तब तक के लिए जय जिनेंद्र।